हे फ्रेंड्स, देखिए आज फिर से एक बहुत ही बहुत ही ज़्यादा शानदार कंपनी हम आपके लिए लेकर आए हैं और इस वीडियो को देखिए पूरा ज़रूर देखिएगा, कितनी शानदार कंपनी है ये आपको खुद पता लग जाएगा। अगर हम सिर्फ प्रोज और कॉन्स देखें तो यहाँ से भी दिखता है कि कंपनी में कितनी अच्छी ग्रोथ ये देखने को मिलेगी। और छोटी सी कंपनी है, सिर्फ 11,700 करोड़ की ये कंपनी है। इन फ्यूचर ये जो है आपको 100 गुना तक के प्रॉफिट बड़े आराम से दे सकती है आने वाले 8 से 10 सालों में। और अगर देखा जाए तो फर्टिलाइज़र से जुड़ी हुई ये कंपनी है। फर्टिलाइज़र और जो हमारे सीड्स वगैरह होते हैं, हाइब्रिड सीड्स, उसको ये बनाती है कंपनी। और इसमें कितना ग्रोथ, ग्रोथ है आगे ये आप समझ सकते हैं, क्योंकि देखिए पहले क्या होता था, देसी बीज बोए जाते थे, फसल कम होती थी। अब क्या है, टेक्नोलॉजी आई नई और नए नए फर्टिलाइज़र वगैरह आए और कंपनी जो है इसकी कंपनियां भी लगी, जिससे कि उत्पादन भी हमारा बढ़ा है, जिससे पूरे विश्व में जो है खाने की जो अनाज की समस्या है उसको दूर किया जा सके। और आने वाला फ्यूचर भी ये ऐसा ही है कुछ, क्योंकि जनसंख्या हमेशा बढ़ ही रही है अभी तक। तो साथ ही साथ जो रशिया और यूक्रेन की जो वॉर हुई है उसमें तो पूरे विश्व को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि भाई हर देश अपने में सक्षम हो, अपने में इतना प्रोडक्शन करे फसलों का कि उसे ज़्यादा ज़रूरत किसी की पड़े ना। और इंडिया तो हमारा एक्सपोर्ट करने लगा है अब, जितने भी अपने फसल के जितने भी रिलेटिव ये उत्पाद होते हैं हमारे, गेहूं मान लो, चावल मान लो, कुछ भी मान लो, पहले से ही करता है, लेकिन अब कुछ ज़्यादा ही कर रहा है। तो चलिए देख लेते हैं, देखिए कंपनी के कुछ प्रोज देखते हैं। तो प्रोज देखेंगे, यहाँ देखिए ये गुड क्वार्टर कंपनी ने दिया है और 35% का पिछले 5 सालों से सी ए जी आर बना रखा है। और अगर इक्विटी पर रिटर्न देखें तो 29% का बहुत शानदार। कंपनी डिविडेंड भी देती है, डिविडेंड पे आउट बना रखा है 17.5% का, बहुत ही शानदार है ये। और डेबिटर डेज भी इसने अपने इम्प्रूव किए हैं और ये आ गए हैं 83 से 49 पर लगभग। और अगर ये देखें हम साइड में प्रोज सॉरी कॉन्ज, तो कॉन्ज में कुछ ऐसा है नहीं जो ख़ास हम देखें, इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं दिखाई देती है। कंपनी का देखिए मार्केट कैप देख लीजिए, सिर्फ 11,756 करोड़ की कंपनी, 282 का करंट प्राइस, 518 इसका हाई था बावन वीक का और लो है दो सौ इकसठ रुपये, तो अपने लो पर मिल रहा है। बहुत ही अच्छी एक बाइंग अपॉर्चुनिटी इसमें आ रखी है। पी रेशियो है कंपनी का 9.08 का, बहुत ही सस्ता। बुक वैल्यू तिरसठ की है, एक सौ तिरसठ की, शानदार। डिविडेंड भी कंपनी देती है। आर ओ ई छब्बीस परसेंट का है, आर ओ सी है तेईस परसेंट का और फेस वैल्यू है 10 की, तो स्प्लिट या बोनस भी इसमें स्प्लिट हमें देखने को मिल सकता है इसमें।
कंपनी के अगर कुछ पीयर कंपैरिजन देखें तो सबसे ऊपर तो आता है कोरोमंडल इंटर, तो ये है, और दूसरे नंबर पे हमारी यही कंपनी आती है जिसका नाम है क्या, चंबल फर्टिलाइज़र। तो बहुत शानदार कंपनी है। देखिए पहले नंबर पर जो है ये कोरोमंडल, इसका अगर मार्केट कैप हम देखें तो छब्बीस हज़ार पाँच सौ उनसठ करोड़ का है, उनचास करोड़ का, और इसका देखें तो ग्यारह हज़ार सात सौ पचपन करोड़ का है। मतलब अभी भी दुगनी से भी ज़्यादा है कोरोमंडल इससे। तो बहुत शानदार एक रिटर्न हमें देखने को मिल सकता है इसमें। अगर इसकी सेल्स की बात करें तो सेल्स देखिए हमेशा बढ़ती हुई हमें दिखेंगी। देखिए कभी 1900 करोड़ की हुआ करती थी, अब है 8000 की, आठ हज़ार पाँच सौ सतासी। और नीचे देखें प्रॉफिट, तो प्रॉफिट भी शानदार है। ये देखेंगे आप दो सौ चौहत्तर करोड़ का इस दो क्वार्टर में अभी तक हो गया है और 342 का पिछले साल दिया था, इससे पहले 244 का। तो शानदार प्रॉफिट कंपनी करते हुए हमें दिख रही है। ओपीएम देखें तो ओपीएम अभी इसने कम किया हुआ है, ऑपरेटिंग मार्जिन प्रॉफिट होता है, इसको कभी भी कंपनी बढ़ा सकती है अगर सेल्स कर रही है तो। अगर इसी को हम ईयरली वाइज देखें तो भी शानदार नंबर्स हमें देखने को मिलते हैं। कहीं 8,900 करोड़ के ईयर में हुआ करते थे, अब हैं 23,900 करोड़। बहुत ही शानदार। और प्रॉफिट देखिए, प्रॉफिट में तो कंपनी ने झंडे गाड़ दिए हैं जी। देखो इसको ज़रा आप, 235 करोड़ के हुआ करते थे, 235 से हो गए हैं बारह सौ पचानवे करोड़। तो कितनी तेज़ी से कंपनी ग्रोथ कर रही है ये आप यहाँ देख सकते हो। ईपीएस भी 31 का हो रखा है। कंपनी पे देखिए कर्जा और इसके रिजर्व देख लेते हैं तो 6,900 करोड़ कर्जा और 6,300 करोड़ के रिजर्व कंपनी के पास हैं। तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है इतना कर्जा, क्योंकि लगभग बराबर है कर्जा और रिजर्व, तो कोई दिक्कत इसमें आने वाली नहीं है। लास्ट में अगर देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देखते हैं तो बहुत ही शानदार देखने को मिलेगा। 60% प्रमोटर्स के पास, उसके बाद 11% देखिए जो है एफआईआई, और लास्ट में डीआईआई के पास भी है 12.6%, पब्लिक के पास है सिर्फ 15%, और देखिए अदर के पास भी हैं 0.3%। अब इसमें अदर में कौन आया? इसमें आई भारत सरकार। ये जो 0.3% है ना, इसमें है भारत सरकार। तो भारत सरकार ने भी इसमें जो है हिस्सा ले रखा है। तो दोस्तों लास्ट में एक बार फिर से कंपनी का नाम देख लेते हैं। देखिए Chambal fertiliser and chemical limited. अगर देखिए वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ही वीडियो हमेशा मिलती रहेंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।